हेलो गाइस वेलकम तो दी चैनल तो आज की वीडियो में मैं सेवें डेली सिंस के सीजन 4 इंगर्स जज्जमेंट के न्यू रिलीज डेट दे प्रॉमिस नेवलेंड के लाइव एक्शन मुवी के न्यू टीजर और कुछ न्यू एनिमे के रिलीज डेट के बारे में बताने वाला हूँ तो without any further ado let's start the video So first news is Seven Deadly Sins के new season से Fantasy, Action, Acho, Adventure genre के ये anime Seven Deadly Sins के new season का announcement हो चुका है Season 4 का नाम होने वाला है The Seven Deadly Sins Angus Judgment और ये new season पीमियर होने वाला है जपैन में around 2021 January तो इस latest Average Season को October 2020 में ही रिलीज हो जाना चाहिये था पर कोवीड-19 की वज़े से ये एनिमे का लेटेस सीजन को 2021 से ब्रोडकास्ट के लिए पोस्पॉन कर दिया गया है मांग आथर ने खुद कान्फरमेशन दी है अपने ओविशल ट्विटर अकाउंट से उस ट्विट में जैपनीज में लिखा है इसी के साथ इस सीजन का न्यू पोशर भी रिलीस कर दिया गया है सेकर न्यूज एनिमे के दो सीजन पहले से रिशलिज हो चुके हैं और अब नेट्फिक्स इस नेट्फिक्स ओडिजिनल एनिमे के थरड इंस्चॉलमेन्ट से रिलीस करने वाला है 7 अगस्ट को इसके 3rd सीजन का न्यू ट्रेलर लाँच हुआ था इस न्यू ट्रेलर के साथ-साथ एक न्यू करेक्टर का भी अनौस्मेंट किया गया था इस न्यू करेक्टर को प्ले करेंगे Yuki Kaiji Yuki Kaiji ने Attack on Titan के में प्रोटेकरिस्ट Tiran Yeager को भी वाइस दिया है इस न्यू ट्रेलर के साथ-साथ एक न्यू डिजैन में रिलीज हुआ है ये न्यू करेक्टर एक बिजनेसमेन होने वाला है इसका नाम होगा बिजनेसमेन उनिकॉन सेया Promise Neverland के लाइव एक्शन मूवी का एक नए टीजर लाँच हो चुका है इस ट्रेलर में सभी में इन कास्ट Emma, Norman, Ray, Isabella and Sister Crone के लाइव एक्शन कास्ट को भी दिखाए गया है ट्रेलर देखके बड़ा ही अच्छा लग रहा है और लाइव एक्शन मूवी बड़ी ही जबरदस्त होने वाली है ये मूवी 18 December 2020 को रिलीज होगी in Japan इंडियन रिलीज का तो अभी कुछ पता नहीं है बाट इस फिल्म को प्रेड्यूस करेंगे Amazon Prime Videos तो शायद से लोग इंडियन Prime Videos के प्लेटफॉर्म पर भी इस लाइव एक्शन को रिलीस कर सकते हैं अभी तक कर तो कुछ confirmation नहीं मिलिये कुछ confirmation आते ही मैं आपको बता दूँगा तो फेट तिरिस की फेट स्टे नाइट, Heaven's Feel, Third Spring Song, The Final Film in the Heaven's Feel, Anime Film Trilogy इसके एक special featuring होने वाली है 15th August को 15th August को ये फिल्म भी रिलीज होगी around theater in Japan A new spoiler film 15 second trailer was released ये फिल्म में Holy Grail War की ending दिखाई जाएगी वैसे तो इससे दो बार पॉस्षपन किया जा चुका है बट अब तो पक्का हो चुका है कि इस फिल्म को 15 अगस्त को ही आना है around Indian Independence Day इस movie के worldwide release के date तो अभी पता नहीं है क्योंकि Corona बहुत सी countrys के अंदर Corona अभी पीक स्टेट पे ही चल रहा है तो worldwide theater release अभी halt किया गया है जपैन में हाला सुधर रहा है तो इसलिए इस film को theater में release किया जाएगा in Japan तो एक और news है Miss Kobayashi Dragon Mate के second season से related तो आपको पता ही होगा कि Kyoto animation पे 2019 को एक arson attack हुआ ता जिसकी वज़े से बहुत सारी जाने और पैसो का नुकसान हुआ था इस anime को भी Kyoto animation नहीं produce किया था और लोग इस anime के second season का बहुत ही जादा इंतजार कर रहे थे बट उस attack के वज़े से second season थोड़ा delay हो गया है बठाल ही में इस anime के official Twitter handler ने post किया है और इस post में लिखा था 3 days from now on something seriously awesome अब इसे लोग क्या बोलना चाहते ये तो नहीं पता बट हिंट लग रहे हैं कि second season का कुछ announcement मिल जा सकता है उसकी release date और trailer भी आ सकती है ये लोग बहुत ही जल्द tweet करने वाल है I mean 3 दिन के बाद जब ही tweet होगा जब हमको पता चल जाएगा कि ये awesome क्या चीज होने वाली है तो गाइस ये न्यू वीडियो अपडेट अब आपको अच्छी लगी होगी तो उम्मीद है कि फिर मुला कात होगी ऐसी न्यू वीडियो में बट अंटिल देन गुडबाय एंड टेक केर कि ये वीडियो भाइस भाइस भाइस